ओ यार जलूल कुछ समझ नहीं आ रिया हैगा के आज क्या पकाऊं काने पीने की हर चीज को आग लगी हुई है क्या बोलता तू अरे बावले मेरे बोलने से क्या आग बुझ जावेगी अरे जल्दी जा और फायर बिर्गेट को फून कर ओ यार क्या बोलता तू ओ फायर बिर्गेट आते आते आग मजीद भड़क चुकी होगी कोई फवायदा नहीं जलूल अरे तो इसी आग पर दाल पका ले चूला भी नहीं जलाना पड़ेगा दाल तो होगी ना घर में ओ यार अब तो दालों की खेमते भी सीने पर मूंग दल रही हैंगी दुकानदार से एक छिटांग मसूर की दाल मांगी तो पता है वो क्या बोला ओहो क्या बोला जरा मैं भी तो सुनूँ ओ दुकानदार मूँ चिड़ा कर कहने लगा ये मूँ और मसूर की दाल अरे वैसे कुछ गलत भी नहीं कहा उसने महँगाई इतनी हैगी कि अब कॉमन मैन का मूँ मसूर की दाल खाने जोका भी नहीं रहा चल जा कोई सबजी लेया अरे भूल जा सब्जी तरकारी भईया अब इनके दाम इतने ज्यासी हो गए हैंगे के खावातिन उनके जेवराद बनवा कर दावतों शादियों और महविलों में पहन कर इतने राती भिरती हैंगी खसम से हैं तरकारी और सब्जी के जेवराद अरे क्या बेपर की उड़ा रहा है ओ यार सच्ची क्या रिया हूँ भईया मोदियों के बजाए मतर के लॉकेट भिंडी के जूमर और लहसन के कंगन तो बहुत मकबूल हो रहे हैंगे मेरी बात का यकीन नहीं आ रिया है का तो किसी ज जूलर से जाके पूछ ले तो छोड़ ये पकाने रेंदने के धंदे जा कुछ फल लेया आज वो ही खा लेते हैं आज कल सुन्दरख्वानी अंगूर बहुत अच्छे आए हैंगे सुना है सुन्दरख्वानी अंगूर खटे भी नहीं होते ओहा मगर उनके दाम सुनकर भी स्थना है